विनायक के साथ सारे कपड़े और पासपोर्ट लेकर भाग चुकी है Pakhi. जी हाँ दोस्तों, सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein के आने वाले ट्रैक में आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से Pakhi जो है घर से फरार होने वाली है। सई और विराट उसको सच बताने जा ही रहे होते हैं, लेकिन उससे पहले Pakhi ने सारा का सारा गेम पलट दिया है। तो चलिए बताते हैं सीरियल में ऐसा कैसे हो जाएगा। भाई आपको बताएं कि सीरियल के आने वाले ट्रैक में जहां आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से सई और विराट ये फैसला लेते हैं कि वो Pakhi को सच बता देंगे। हालांकि Bhavani परेशान है क्योंकि भाई उसकी Pakhi कभी मां नहीं बन सकती। अब ऐसे में जब Pakhi के सामने सच आएगा तो उसको डर लग रहा है कि कहीं Pakhi कुछ कर ना बैठे, लेकिन भाई लो Pakhi ने तो पहले ही सब कुछ कर दिया है। जी हाँ, आप देखेंगे किस तरह से सई जो है परेशान होती है। हालांकि विराट उसे बार बार बोलता है कि वो Pakhi को सच ना बताए, लेकिन सई जो है भागते भागते विनायक के कमरे में जाती है। लेकिन जब वो विनायक के कमरे में जाती है तो उसे वहां कोई नहीं मिलता है। वो इधर उधर विनायक को ढूंढ रही होती है, लेकिन विनायक उसे कहीं नहीं दिखता है। वो विनायक विनायक चिल्लाती भी है, लेकिन कोई उसकी आवाज नहीं सुनता है। वहीं दूसरी तरफ विराट जो है वो भी भागते भागते सई के पीछे आता है और कमरे में इधर उधर Pakhi को ढूंढता है। वो देखता है किस तरह से Pakhi जो है कहीं दिख ही नहीं रही है। वहीं वो देखता है कि अलमारी के पास उसका पासपोर्ट नीचे गिरा हुआ है। तब वो देखता है कि मेरा पासपोर्ट यहाँ कैसे गिरा है। जब वो अलमीरा को खोलता है और देखता है कि उसमें से विनायक और Pakhi का पासपोर्ट गायब है और सिर्फ विराट का पासपोर्ट वहाँ है, तो विराट का दिमाग जो है वो ठनक जाता है। विराट को लगता है कि भाई लो Pakhi तो भाग गई। वो इधर उधर पागलों की तरह अलमीरा में पूरे कपड़े छानता है, लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता। इतना ही नहीं, वो Pakhi का फोन भी ट्राई करता है, लेकिन Pakhi का फोन वहीं कमरे में रिंग होने लगता है, यानी कि Pakhi ने फोन भी यहीं छोड़ दिया है। और जब विराट उसका फोन हाथ में लेता है तो वो समझ जाता है कि और कुछ नहीं, Pakhi को सच पता चल गया था और Pakhi जो है सच जानने के बाद विनायक को लेकर भाग चुकी है। वहीं सई जो है वो भी परेशान है क्योंकि ना उसे विनायक दिख रहे हैं ना Pakhi. अब देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, जब घर वालों को पता चलेगा कि विनायक को लेकर Pakhi फरार हो गई है तब क्या होगा। जी हाँ, आपको आने वाले ट्रैक में देखने को मिलेगा कि किस तरह से सई और विराट नीचे जाकर बताते हैं कि Pakhi और विनायक उसे कहीं नहीं मिल रहे हैं। सई पूरे घर में विनायक को ढूंढती है और Bhavani जो है वो कहती है अरे विनायक कहाँ जाएगा, अभी तो यहीं था, ढूंढो उसे, यहीं कहीं होगा। तो सारे के सारे परिवार वाले परेशान हो जाते हैं, लेकिन जिस तरह से सई परेशान है उसको डाउट हो चुका है कि Pakhi कहीं लेकर भाग तो नहीं गई। तभी आप ये भी देखेंगे किस तरह से विराट जो है वो नीचे आकर सबको बताता है कि Pakhi अपने रूम में नहीं है, यानी कि Pakhi और विनायक जो है भाग चुके हैं। अब देखना दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि Bhavani इतनी आसानी से Pakhi को उस घर का वारिस लेकर भागने देगी। आपका क्या कहना है, Bhavani क्या करेगी, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टीवी और बॉलीवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी लाइक कर दें।